Hello everyone, welcome back to the divine tarot. कैसे हैं आप सभी लोग? I hope, I wish, I pray कि आप सब बहुत अच्छे होंगे गाइस। सो, आज की जो रीडिंग करने जा रही हूँ ये रीडिंग होने वाली है candle wax reading. ओके, इस candle wax reading में हम देखेंगे कि आपके पार्टनर अभी इस वक्त, जिस भी समय आप इस रीडिंग तक पहुँचे हो, देख रहे हो, ये उस वक्त के लिए आपके लिए मैसेजेस होंगे। ओके, कि ये क्या सोच रहे हैं, कैसा महसूस कर रहे हैं। So reading general timeless collective reading है। ओके, सो था तिथि पे फोकस ना करते हुए आपको सिर्फ एनर्जीज पे फोकस करना है। चलिए स्टार्ट करते हैं और देख लेते हैं कि आपके पार्टनर की क्या feelings हैं, क्या सोच विचार कर रहे हैं ये पर्सन आपको लेकर के। ओके, सो चलिए देख लेते हैं। यूनिवर्स मुझे बताएं, मेरे व्यूवर्स जिस व्यक्ति का ध्यान कर रहे हैं उस पर्सन की एनर्जी क्या है, करंटली ये क्या सोच रहे हैं। ये व्यक्ति काफ़ी इमोशनल हो रहे हैं आपको लेकर के। ओके, आपको सुन के हैरानी होगी, ये व्यक्ति लेट नाइट आपको काफ़ी मिस करते, बहुत ज़्यादा मिसिंग एनर्जी है, बहुत ज़्यादा। बट ऐसे पर्सन है जो ये झुकना पसंद नहीं करते, ठीक है, किसी भी कारण से ये झुकना पसंद नहीं करते। काफ़ी स्ट्रांगली ए लेटर बना हुआ है and K, okay, letter A letter K है यहाँ पे। ये पर्सन हो सकता है कि कहीं पे इंगेज है या किसी को कमिटमेंट दे रखा है इन्होंने, या फिर खुद को बहुत ज़्यादा बंधा हुआ सा महसूस कर रहे हैं जिसके कारण ये आपको अप्रोच नहीं कर रहे। ओके, लेटर एन बना हुआ है। ओके, not sure N है ना एम है, बट मुझे यहाँ पे एन लग रहा है। ओके, ये पर्सन आपको लेट नाइट काफ़ी ज़्यादा मिस करते हैं और ऐसा है कि ये पर्सन आपको मिस करते करते काफ़ी ज़्यादा इनकी आंखें जो है वो नम नम हो जाती है, ठीक है, काफ़ी रोने जैसा फेस बना लेते हैं। और क्यूट से पप्पी की एनर्जी बन रही है, ऐसा लग रहा है बहुत ही सुंदर एक क्यूट पप्पी है। ओके, जो काफ़ी मायूस है। सो हो सकता है इस समय जो आपके पर्सन है कहीं ना कहीं आपको बहुत ही क्यूट एनर्जी से देखते हुए नजर आ रहे हैं। ऐसा लग रहा है कि आप उनको अप्रोच कर लो, आप उनको अपने पास बुला लो, ये आपको काफ़ी ज़्यादा मिस करते हैं। ओके, बहुत ज़्यादा मिसिंग एनर्जी बहुत ज़्यादा है, बट ये पर्सन काफ़ी ढीठ किस्म के इंसान है। ऐसा लग रहा है कि सोसाइटी, फैमिली, परिवार, लोग इनके लिए काफ़ी ज़्यादा मायने रखते हैं। ये चाहे भी तो आपसे वो वाला कनेक्शन ये वापस से नहीं बनाना चाहते, ठीक है, चाहे भी तो ये नहीं बना सकते आपके साथ, because इनको ऐसा लगता है कि इस कनेक्शन में आपको सबसे ज़्यादा इनको देना पड़ता है। ओके, ये जितना भी आपके लिए कर ले या फिर आपके लिए जान ही क्यों ना दे दे, फिर भी आप कहोगे कि भाई क्यों दिया।
मतलब ऐसी एनर्जी इनकी बन रही है ना जहाँ पे इन्होंने थॉट्स ऐसा क्रिएट कर लिया है कि चाहे जो हो जाए, ये आपको कितना ही क्यों ना दे दे अपनी तरफ से, जितना भी प्यार आप पे क्यों ना लुटा दे, इनको हर बारी प्रूफ करना पड़ता है अपने लव को, अपने प्यार को, अपने इमोशंस को हर बारी प्रूफ करना पड़ता है। ये व्यक्ति करते ही ऐसे हैं जो आपको कुछ समझ में नहीं आता है कि ये चाह क्या रहे हैं आपसे। ओके, अटैचमेंट काफ़ी ज़्यादा महसूस करते हैं, पास्ट लाइफ कनेक्शन इनको फील होता है आपके साथ। काफ़ी ओवर थिंकिंग है, एंजाइटी की एनर्जी में ऐसा लग रहा है काफ़ी थक चुके ये व्यक्ति आपको याद कर करके। इस समय ये व्यक्ति आप अपने लाइफ में आपकी कमी काफ़ी ज़्यादा महसूस कर रहे हैं, डेफिनेटली एक आपकी कमी बहुत महसूस कर रहे हैं और इनको ऐसा भी लग रहा है कि काश आप इनके पास आते, ठीक है ना, आपको जोर से लाइक गले लगाना चाहते हैं, ऐसा लग रहा है आपको हक करना चाहते हैं। काफ़ी लंबा समय हो गया है आप दोनों मिले नहीं हो, ठीक है, किसी तरीके से प्लान करते हुए नजर आ रहे हैं, ऐसा लग रहा है व्यक्ति काफ़ी लंबे समय से कोई प्लान बना रहे हैं आपसे मिलने का, ये ट्रैवल करना चाहते हैं अपने लाइफ में, डेफिनेटली ट्रैवल की एनर्जी बन रही है। पर्सन सोच विचार कर रहे हैं कहीं जाने का या सोच रहे हैं कि मैं जाऊं या आपसे मिल लें, बट ये पर्सन झुकना नहीं चाहते। ओके, लाइक एक हार्ट शेप बना है दिल का, ठीक है, दिल बना हुआ है यहाँ पे, बट उस दिल में ना कहीं ना कहीं स्क्रैच मुझे दिख रहा है। ओके, हल्का सा स्क्रैच आया हो, पूरी तरीके से बना नहीं है हार्ट। सो ये व्यक्ति खुद को बहुत ज़्यादा लव के मामले में टूटा हुआ सा भी फील करते हैं। इनको ऐसा लगता है इनको लाइफ में ना कभी लव नहीं मिल पाता, जितना स्ट्रांगली ये चाहते हैं ना उस तरीके से इनको नहीं मिल पाता है। डेफिनेटली काफ़ी ज़्यादा स्ट्रांग लव आपसे महसूस करते हैं। इनके जीवन में कोई भी हो, ठीक है, मैटर नहीं करता इनके लाइफ में कोई कोई भी हो, बट इन्होंने आपसे ट्रू लव किया है, इनको ये पता है। डेफिनेटली इस बात को ये स्वीकारते हैं पूरे मन से, पूरे दिल से इस बात को स्वीकार रहे हैं आपके पर्सन कि इन्होंने प्यार सिर्फ और सिर्फ आपसे करा है। ये नफरत नहीं कर सकते आपसे, ठीक है। या अगर आप इनको बहुत हंसता हुआ देख रहे हो, किसी तरीके से सोशल मीडिया पे काफ़ी खुश देख रहे हो, आप ऐसा देख रहे हो कि ये पर्सन काफ़ी खुश है, अपने आप में बहुत ज़्यादा पॉजिटिव रह रहे हैं या इनके जीवन में सब कुछ अच्छा चल रहा है, सो दिखावे पे मत जाइए, कहीं ना कहीं ये पर्सन आपको शो ऐसा कर रहे हैं, बट ये मिस आपको बहुत ज़्यादा करते हैं, लव काफ़ी ज़्यादा है आपके साथ। ओके, फ्लेम देखो आप बहुत ज़्यादा लव करते हैं आपके साथ, क्रेव करते हैं आपके लिए। डेफिनेटली लेट नाइट ही आपको इतना ज़्यादा मिस करते हैं, ऐसा लगता है ना व्यक्ति आपको नाइट में बहुत ज़्यादा याद करते हैं, ठीक है, इतना ज़्यादा ये आपको नाइट में मिस करते हैं कि आपके साथ कई कई बार इंटीमेसी चाहते हैं। डेफिनेटली थॉट्स क्रिएट करते हैं कि आप दोनों इंटीमेट हो रहे हो, एक दूसरे के साथ लव में आ रहे हो। ओके, सो एकदम से ना कलर ब्लैक मुझे रिप्रेजेंट हुआ है, ठीक है, सो हो सकता है कलर ब्लैक आपने पहना है या फिर ये पर्सन काफ़ी अच्छे लगते हैं ब्लैक कलर में।
ओके, कर्क राशि बनी है कैंसर। नंबर थ्री रिप्रेजेंट हुआ है, नंबर ट्वेंटी सेवन एक्वेरियस, स्ट्रांगली कुंभ राशि मिली है और कर्क राशि कैंसर। सिंह राशि भी यहाँ पे एरीज। ओके, सो ये स्ट्रॉन्ग साइन हो सकते हैं। यहाँ पे मुझे चेयर रिप्रेजेंट हो रहा है, ऐसा लग रहा है चेयर पे आप बैठे हो या फिर कुछ काम कर रहे हो, या फिर ये पर्सन जो है काफ़ी घंटों घंटों तक चेयर पे बैठे रहते हैं। इनका काम ऐसा हो सकता है जो इनको काफ़ी घंटे घंटे चेयर में बैठना पड़ता है, ठीक है। सो इनके बैक पेन में ऐसा लग रहा है काफ़ी पेन हो रहा है, काफ़ी दर्द महसूस कर रहे हैं। इनके आसपास में ना कुछ भी अच्छा नहीं है, ऐसा लग रहा है काफ़ी अकेला महसूस कर रहे हैं। इनके लाइफ में थर्ड पार्टी हो या कोई भी हो, फ्रेंड हो, ठीक है, या कोई थर्ड पार्टी, कोई रोमांटिक पार्टी ही क्यों ना हो, बट इनको ऐसा लग रहा है ना कि लव तो सिर्फ आपके साथ है। डेफिनेटली लव ये सिर्फ आपके साथ ही महसूस कर पाते हैं। इनको ना वो फन, वो इंजॉयमेंट या वो फीलिंग्स इनको फील नहीं हो रही है जो चीज़ें आपके साथ इनको महसूस होती है। डेफिनेटली ये पर्सन ना काफ़ी ईगोइस्टिक एंड काफ़ी घमंडी किस्म के इंसान हो सकते हैं, ठीक है। जल्दी से खुद की गलतियों को एक्सेप्ट नहीं करते, कहीं कुछ भी क्यों ना कर ले अपने जीवन में, ठीक है। अगर समटाइम्स आप इनको पकड़ भी लो किसी और के साथ, या आप जान जाओ इनके मैसेजेस कॉल चेक कर लो, या आप कंफर्म भी हो जाओ कि इनके लाइफ में कोई लड़की है या कोई लड़का है, ठीक है, मेल फीमेल कोई भी है इनके जीवन में, अगर आप पकड़ भी लेते हो किसी तरीके से तो ये पर्सन ना बोल देते हैं, या फिर गलतियां करके आपके ऊपर सारी चीज़ें डाल देते हैं कि नहीं ये चीज़ें ऐसी नहीं है, तुम गलत सोच रहे हो या गलत सोच रही हो। डेफिनेटली ये आपको ही उल्टा गलत ठहराते हुए नजर आ रहे हैं, ये आपको ही गलत चीज़ें बता देते हैं, या फिर किसी तरीके से झूठ बहुत बोलते हैं ये पर्सन, ठीक है। आप माने ना माने ये सत्य है, बट ये पर्सन झूठ काफ़ी ज़्यादा बोलते हैं आपसे। इनको ऐसा लगता है अगर आपको सच बता दिया जाए ना तो आप इनको छोड़ के चले जाओगे, या फिर किसी तरीके से आप इनको भाव नहीं दोगे, या फिर आप वो वाला कनेक्शन इनके साथ बनाओगे ही नहीं जो ये चाहते हैं। नंबर सिक्स रिप्रेजेंट हुआ है, नंबर फाइव, ओके, सो ये सारे नंबर हो सकते हैं, इंपॉर्टेंट है। लेटर ए अगेन रिप्रेजेंट हो रहा है एंड लेटर आई। ऐसा लग रहा है पर्सन एक कोने में बैठे हुए, ठीक है, आप देख सकते हो यहाँ पे, आपको अगर आपको दिख रहा हो तो डेफिनेटली ये पर्सन ऐसा लग रहा है एक कोना पकड़ के बैठे हुए हैं, काफ़ी ज़्यादा मायूस, सैड, एंजाइटी वाली एनर्जी लेके कि आप आओगे, इनको मनाओगे किसी तरीके से। ये कंट्रोल एनर्जी इनके अंदर बहुत है, ठीक है, आप माने ना माने बट ये कंट्रोल बहुत करते हैं खुद को, बहुत ज़्यादा कंट्रोल करते हैं। ये आप इनसे जितना भी पीछा छुड़ाने की कोशिश क्यों ना करो, ये पर्सन आपसे पीछा नहीं छुड़ा सकते, ठीक है ना। आप इनका पीछा छोड़ पा रहे हो, किसी भी तरीके से आप कोशिश कर रहे हो इस लव रिलेशनशिप से निकलने की या अपने आप को फ्री करने की कोशिश कर रहे हो, सो ये पर्सन जो है कहीं ना कहीं आपका जान नहीं छोड़ने वाले। ओके, इनका ऐसा लगता है कि भाई नहीं, कुछ भी हो जाए, चाहे आपके जीवन में कोई आ जाए या इनके जीवन में कोई क्यों ना आ जाए, बट ये आपका पीछा नहीं छोड़ने वाले। देर सवेरी ना सही आपको अप्रोच जरूर करेंगे और आपके साथ स्ट्रांगली लव फील करते हैं डेफिनेटली।
ये आपके साथ स्ट्रॉन्ग लव फील करते हैं और इनको ऐसा लगता है कि आप नहीं जा सकते इनको छोड़ के, ना ही ये आपको छोड़ने देंगे। आप जितना भी कोशिश क्यों ना कर लो, ठीक है, इस रिलेशनशिप में जितने भी फॉल्ट क्यों ना आ जाए, ये आपको नहीं छोड़ने वाले। या जितनी भी गलतियाँ क्यों ना हो आप दोनों से, बट ये देर सवेरी ना सही सारी चीज़ें सही कर लेंगे, इनको ऐसा लगता है। भले ही अभी दूरियाँ हैं, ठीक है, ऐसा लग रहा है टेम्परली है आप दोनों के बीच में जो डिस्टेंस चल रहा है ये सब टेम्परली है, एक ना एक समय बाद जा कर के सब कुछ सही हो जाएगा, परमानेंट कुछ भी नहीं है, ठीक है। अगर इनके साथ आप डिस्टेंस में हो, नो कॉन्टेक्ट में, सो इनको ऐसा लगता है कि सारी चीज़ें जो हैं वो टेम्परली है, देर सवेरी ना सही ये चीज़ों को सही कर लेंगे। ये आपके साथ ना रिश्ता ख़त्म नहीं करना चाहते और ये चाहते हैं कि आप झुको, थोड़ा सा इनको मनाओ, ठीक है, थोड़ी सी मिन्नतें करो, बट ये मान जाएंगे। मनाना अगर चाहते हो इनको सो ये मान जाएंगे। इन, इनको ऐसा महसूस हो रहा है कि अगर सामने वाला पर्सन मुझे मनाए सो मैं मान जाऊंगा या मान जाऊंगी, because ये आपको मिस कर रहे हैं इसीलिए ऐसा सोच रहे हैं। अदरवाइज अगर आप सामने से जाते हो तो ये पर्सन आपको एटीट्यूड ही दिखाएंगे, because इनका ईगो जो है, इनका ईगो इनको सेटिस्फाई करता है, ठीक है, सेटिस्फेक्शन देता है इनका ईगो इनको। लेटर वाई बना है, पता नहीं वाई से किसका नाम होता है, ठीक है, बट लेटर वाई मुझे यहाँ पर रिप्रेजेंट हुआ है। ओके, मीन राशि मिली है पाइसेस। ओके, सो मैं इसको साइड में रख देती हूँ, अगेन मैं आपको बताती हूँ, ठीक है। ओके, सो राशि एरीज राशि मिली है, एरीज यानी मेष राशि मिली है यहाँ पे, ठीक है। नंबर थ्री रिप्रेजेंट हुआ है, number seven and number zero represent हो रहा है। इसका मतलब ये है कि आप दोनों में जो है एक न्यू फ्रेश बिगनिंग होने वाली है। जितनी भी चीज़ें इस रिलेशनशिप में चल रही है ना, ये डेफिनेटली टेम्परली है और कहीं ना कहीं आ, ये चीज़ें बहुत जल्द ख़त्म होने वाली है। बट ये पर्सन ना एक कोना, मुझे ऐसा लगता है एक साइड के कोने में कोई बच्चा बैठ के अगर उसे कोई चीज़ ना मिले सो बच्चा कितना ज़्यादा रोता है, राइट। उसी तरीके से आपके पर्सन जो है कहीं ना कहीं साइड में बैठ के आपको मिस करते हुए, रोते हुए नज़र आ रहे हैं। ऐसा लग रहा है इनके जीवन में ये काम तो कर रहे हैं, अपने डे टू डे लाइफ में काफ़ी एक्टिव है, हैप्पी रह रहे हैं, ऐसा नहीं कि सर पटक रहे हैं या अपने आप को तकलीफ़ दे रहे हैं, नहीं, बट हाँ आपकी याद आती है, आपके साथ बिताए हुए उन सारे लम्हों को जब ये याद करते हैं सो डेफिनेटली ये मायूस हो जाते हैं और आपको काफ़ी ज़्यादा मिस करने लगते हैं। और इनको ऐसा लगता है कि आप इनके जीवन के एक ऐसे पर्सन रहे हो जो आपने इनको काफ़ी समझा है, सपोर्ट करा है, जिसके कारण ये पर्सन जो है आपके लिए काफ़ी ज़्यादा क्रेव करते हुए नज़र आते हैं, ठीक है। सो चलिए आपके लिए गाइडेंस देख लेते हैं कि आप दोनों के लव रिलेशनशिप में क्या एक्सपेक्टेड है, नेक्स्ट क्या होगा या क्या एक्सपेक्टेड है आप दोनों के बीच में। यूनिवर्स मुझे बताएं क्या एक्सपेक्टेड है।
ओके, सो दो कार्ड है हमारे पास। सो, आने वाले समय में ऐसा लग रहा है कि आपको आपको कुछ समझ में नहीं आएगा, कहीं ना कहीं आप इस रिलेशनशिप को छोड़ने में बहुत ज़्यादा जल्दबाजी करोगे। आपको ऐसा लगेगा कि काफ़ी लंबा समय हो चुका है, ये रिलेशनशिप आपको वो सारी चीज़ें नहीं दे रहा है जो आप अपने जीवन में चाहते हो। ये रिलेशनशिप आपको स्ट्रेस और आपको अकेलेपन का एहसास ज़्यादा करवा रहा है, ठीक है। नंबर सेवन की नंबर सेवन रिप्रेजेंट हुआ है, सो हो सकता है आप पॉलिटिक्स में लोगों की इन्वॉल्वमेंट आप दोनों के रिलेशनशिप में हो चुकी है, या वो थर्ड पार्टी हो सकती है, या फैमिली इश्यूज़, या इनके खुद के कुछ थॉट्स हो सकते हैं जिनमें ये फंस गए हैं। और ये रिलेशनशिप सिर्फ और सिर्फ आपको तकलीफ, पेन, दुख, दर्द ही दे रहा है। स्ट्रेस काफ़ी ज़्यादा देगा ये रिलेशनशिप आपको, ऐसा लग रहा है। किसी तरीके से आप क्लियरिटी चाहते हो अपने जीवन में और आप चाहते हो कि इस रिलेशनशिप से मैं मूव ऑन कर जाऊं, ठीक है। आप अपनी लाइफ में किसी तरीके का स्टैंड लेते हुए नजर आ रहे हैं। Clarify the stress, clarify the stress, stress की एनर्जी को क्लैरिफाई करें। आप अपने जीवन में ना एक स्टेप आगे जाना चाहते हो, ब्रेक थ्रू की एनर्जी आई है। डेफिनेटली आप काफ़ी परेशान होने वाले हो आने वाले समय में। कहीं ना कहीं आपको काफ़ी अवेयर होने की ज़रूरत है, because ये पर्सन जो है किसी तरीके से आपको अगेन मैनिपुलेट कर सकते हैं, because ये अपने जीवन में आपके बिना काफ़ी ज़्यादा खाली महसूस कर रहे हैं। सो ये चाहते हैं कि आप इनके जीवन में आओ। दी ड्रीम की एनर्जी है, सो ये आपको लेकर के काफ़ी सपने सजा रहे हैं, ठीक है। और आने वाले समय में ये काफ़ी ज़्यादा ड्रीम देख रहे हैं आपके लिए, ऐसा लग रहा है काफ़ी सपने बुन रहे हैं। बट लोगों की इन्वॉल्वमेंट, लोगों की पॉलिटिक्स, पॉलिटिक्स के कारण, लोगों की बातचीत के कारण ये काफ़ी ज़्यादा खुद को अकेला करके रखना प्रेफर कर रहे हैं। इनको ऐसा लग रहा है कि अगर ये अकेले नहीं रहे तो किसी तरीके से लोग जो है इनको पहचान लेंगे या फिर लोगों की नज़रें जो है इन पर पड़ जाएंगी, जिसके कारण ये आगे नहीं बढ़ पाएंगे या सोसाइटी में ये क्या अपना आ, बाद में चल के ये क्या इनकी इमेज बनेगी, ठीक है। सो इनको सोसाइटी डर काफ़ी ज़्यादा है, ऐसा लग रहा है कि सोसाइटी लोगों की वजह से ये अपने आप को रोकते हैं, एनर्जीज़ को कंट्रोल करते हैं। बट ये आपके साथ लव तो स्ट्रांग महसूस करते हैं, बट सोसाइटी लोगों की वजह से कहीं ना कहीं ये आपको इल्यूजन्स में ज़्यादा रखते हैं, ठीक है। आपको क्लियरिटी नहीं देते, ये आपको इल्यूजन्स पे ज़्यादा रखते हैं। एडवेंचर की एनर्जी आई है, सो डेफिनेटली ये ट्रैवल कर रहे हैं, जैसा कि हमने candle wax reading में देखा, ठीक है। ये ट्रैवल करते हुए नज़र आ रहे हैं या ट्रैवल करने की सोच रहे हैं। अगर आप लॉन्ग डिस्टेंस रिलेशनशिप में हो तो आपसे मिलना चाहते हैं, बट आप दोनों में ऐसा लग रहा है कि चीज़ें आगे चल के आप दोनों को ही कुछ समझ में नहीं आ रही है इस वक्त, बट आगे चल के सारी चीज़ें ना क्लियर हो जाएंगी। या तो इस पर्सन के साथ आपके जीवन में ये रिलेशनशिप जो है आपको बहुत कुछ सिखा के जाएगा, या फिर इस रिलेशनशिप में आप खुद के लिए स्टेप लोगे और ये इस रिलेशनशिप में आपको शांति ज़रूर मिलेगी। अगर आप बहुत लंबे समय से इस रिश्ते में फंस चुके हो या आपको ऐसा लग रहा है कि मैं नहीं निकल पाऊँगा या नहीं निकल पाऊँगी, मेरे अंदर वो एनर्जी है ही नहीं, ठीक है, सो डेफिनेटली आप निकलोगे। बट किस तरीके से ये रिश्ता जो है आपको काफ़ी दुख दर्द तकलीफ़ें दे रहा है, जिसके कारण आप काफ़ी परेशान हो रहे हो। बट आने वाले समय में आप इस रिलेशनशिप से महारत ज़रूर हासिल करोगे, ज़रूर निकलोगे इस रिलेशनशिप से।
Because the creator की एनर्जी रिप्रेजेंट कर रही है नंबर फोर ओके the creator की एनर्जी रिप्रेजेंट कर रही है कि आपके जीवन में आप खुद के क्रिएटर खुद हो। आप खुद से सारी चीज़ों को क्रिएट करोगे और अपने लिए स्टेप लोगे और कहीं ना कहीं आप इस सारी चीज़ों से छुटकारा ज़रूर पाओगे। हालांकि आपकी जी आपका जीवन जो है वो बिल्कुल भी स्टेबल नहीं रहा या किसी तरीके से आपको वो सारी चीज़ें नहीं मिली जो आप अपने जीवन में चाहते थे। चाहे आप सिंगल हो, मैरिड हो, अनमैरिड हो, बट आपने हमेशा प्यार के लिए क्रेव करा है, हमेशा एक सच्चे रिश्ते के लिए क्रेव करा है। डेफिनेटली अब आने वाले समय में आप अपने लिए स्टैंड लोगे और किसी तरीके से आपके जीवन में मुझे हैप्पीनेस, रोशनी आती हुई नज़र आ रही है, ठीक है। बट ये पर्सन जो है कहीं ना कहीं आपको अगेन एक इल्यूजन से एक भ्रमित दुनिया में रख सकते हैं, ठीक है। बट किसी तरीके से आप निकलोगे ज़रूर इस रिलेशनशिप से और आप अपने लिए आगे स्टेप लेते हुए नज़र आ रहे हो, ठीक है। अपने आप में बेटर फील करोगे आप और डेफिनेटली आप अपने लिए बहुत कुछ अच्छा करने की भी कोशिश करोगे, ठीक है। सो ये थी आपकी रीडिंग। रीडिंग पसंद आई हो तो रीडिंग को लाइक ज़रूर कीजिएगा। चैनल पर पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, लाइक कीजिए, ढेर सारा प्यार दीजिए, ओके। अगर आप मुझसे personal reading लेना चाहते हैं सो आप INSTAGRAM में मुझे डीएम कर सकते हो। INSTAGRAM का लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। सो अभी के लिए बस इतना ही, मैं मिलती हूँ आप सभी से अगले रीडिंग में। Bye guys.